नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Chamatkari Totke में। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं आपकी राशि के अनुसार करें भगवान की पूजा, क्योंकि हर एक खास वस्तु होती है राशि के मुताबिक। तो दोस्तों, सब्सक्राइब करें Chamatkari Totke को और क्लिक करें बेल आइकन पर, जिससे कि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट मिलते रहेंगे। हमारे इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, ज्योतिषी मानते हैं कि हर राशि के मुताबिक भगवान की पूजा से जुड़ी एक खास वस्तु होती है। इससे ईश्वर जल्दी प्रसन्न होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए। इनकी सबसे बड़ी समस्या मन की चंचलता है। हनुमान जी की उपासना से लाभ होगा। पूजा में लाल फूल का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। इसके बाद आती है वृषभ राशि। सबसे बड़ी समस्या होती है जिद्दी स्वभाव। पूजा में सफेद चंदन का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। दुविधा में होना सबसे बड़ी समस्या है मिथुन राशि वालों की। श्री कृष्ण की पूजा करना सर्वोत्तम है। पूजा में गूगल की धूप का इस्तेमाल करने से लाभ होगा। कर्क राशि, इनकी सबसे बड़ी समस्या है ज्यादा भावनात्मक होना। शिव जी की उपासना करना शुभ होगा। पूजा में शंख का प्रयोग करें, इसे जरूर बजाएं। सिंह राशि, सबसे बड़ी समस्या है जीवन में ज्यादा संघर्ष होना। इसके लिए सूर्य देव की आराधना करें। आपको पूजा में रोली का प्रयोग जरूर करना है। अब बात करते हैं कन्या राशि की। इनकी सबसे बड़ी समस्या है जरूरत से ज्यादा धन के पीछे भागना। इसके लिए आपको माँ दुर्गा की आराधना करनी चाहिए। पूजा में शुद्ध घी का दीपक जरूर जलाना चाहिए। तुला राशि के लिए इनकी सबसे बड़ी समस्या है लापरवाह होना। इसके लिए ये लोग भगवान श्री कृष्ण की पूजा करें तो इनके लिए बेहतर रहेगा। आपको पूजा में सफेद फूल का प्रयोग जरूर करना चाहिए। इसके बाद है दोस्तों वृश्चिक राशि। जिंदगी का धीरे चलना इनकी सबसे बड़ी समस्या है। हनुमान जी की उपासना करें, पूजा में तुलसी जरूर चढ़ाएं। धनु राशि, समस्या है इनकी वाणी के साथ। इसके लिए सूर्य की उपासना जरूर करनी चाहिए। प्रसाद में सफेद मिठाई चढ़ाना शुभ रहेगा। मकर राशि, सबसे बड़ी समस्या है अपनी सेहत के प्रति लापरवाही। इसके लिए शिव जी की उपासना करें। पीले रंग के आसन पर बैठकर पूजा करना सर्वोत्तम होगा। और अब बात करते हैं कुंभ राशि की। इनकी समस्या है जरूरत से ज्यादा दूसरों के चक्कर में रहना। भगवान कृष्ण की उपासना जरूर करनी चाहिए। पूजा में चंदन की खुशबू वाली धूप का इस्तेमाल करें। मीन राशि के लिए सबसे बड़ी समस्या जिम्मेदारियों के प्रति लापरवाही। इसके लिए भगवान गणेश की उपासना करें। प्रसाद में लड्डू चढ़ाना लाभदायक रहेगा। तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कि किस तरह से आप अपनी राशि के अनुसार पूजा करके अपने जीवन की समस्याओं को दूर कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। जुड़े रहिए Chamatkari Totke के साथ। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।